संख्या पद्धति। संख्यांकन की भारतीय पद्धति में हम इकाई, दहाई, सैकड़ा, हज़ार एवं तत्पश्चात लाख और करोड़ का उपयोग करते हैं। चलिए करोड़ को दर्शाते हैं। हज़ार, लाख एवं करोड़ को दर्शाने के लिए कॉमा यानी अल्प विराम का उपयोग किया जाता है। प्रथम अल्प विराम सैकड़े के स्थान यानी दाएँ से तीसरे अंक के पश्चात आता है। ये हज़ार अंकित करता है। दूसरा अल्प विराम आगे के दो अंकों के पश्चात यानी दाएँ से पाँचवें अंक के पश्चात आता है। ये दस हजारवें स्थान के पश्चात आता है एवं लाख को दर्शाता है। तीसरा अल्प विराम आगे के अन्य दो अंकों के पश्चात यानी दाएँ से सातवां अंक के पश्चात आता है। ये दस लाख के पश्चात आता है। अंतर्राष्ट्रीय संख्यांकन पद्धति जिसका प्रयोग किया जा रहा है, उसमें हमारे पास इकाई, दहाई, सैकड़ा, हज़ार एवं तत्पश्चात मिलियन है। एक मिलियन एक हज़ार का हज़ार का होता है। अल्प विरामों का प्रयोग हज़ार एवं मिलियन को दर्शाने में किया जाता है। ये दाएँ से प्रत्येक तीसरे अंक के पश्चात आता है। प्रथम अल्प विराम हज़ार दर्शाता है एवं अगला अल्प विराम मिलियन को दर्शाता है। आइए कुछ बिंदुओं को देखते हैं। एक करोड़ सौ लाख के बराबर होता है। एक मिलियन हज़ार के हज़ार के बराबर होता है। दस करोड़ सौ मिलियन के बराबर होता है। एक सौ हज़ार एक लाख के बराबर होता है।